पंजाब के कल तक जो मुख्यमंत्री थे, कैप्टन अमरेन सिंग, उन्होंने कॉंग्रेस के ही प्रदेशा दिर्शन नौजोज सिंग सिद्धु पर बेहत गंभीर आरोप लगाये हैं। भारत पर पाकिस्तान द्वारा आतंग की हमले के बाद नौजोज सिद्धु ने पाकिस्तान जाकर वहां के सेना प्रमुक बाजवा को जिस तरह से गले लगाया। इसका उधारन देते हुए उन्होंने उसको एंटी नैशनल कहा है। देश विरोधी करार दिया है। यह बेहत ही गंभीर आरोप है। और देश ने देखा है। देश के मन में पहले से ही यह मुद्दा था। कल उसको अमरेंदर सिंग ने मुखर किया। भारतिय जन्ता बाठी इस समय एक ही सवाल पूछ रही है। सोनिया जी से, रहुल जी से और प्रियंका जी से। क्या आप चुप क्यों है। इतना बड़ा संगीन आरोप प्रदेश का मुख्यमंत्री प्रदेश के अध्यक्ष पर लगाए। और कॉंग्रेस पूरी चुप रहे। इसका मतलब क्या है। और इसलिए हम मांग करते हैं कि कॉंग्रेस को इस मुद्दे पर बोलना चाहिए। इस मुद्दे पर अपनी भूमिकास पश्ट करनी चाहिए। और हम पूछना चाहते कि क्या कॉंग्रेस पार्टी इन गंभीर अरोपों का सग्यान लेते हुए कोई कारवाई करेगी। आज हमें यही पूछना है।